susbcribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों, आंखों के इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए सामान्यतः हम आई ड्रॉप तथा आई ऑइंटमेंट का प्रयोग लेते हैं, उससे आंखों का इन्फेक्शन ठीक हो जाता है। लेकिन एक ऐसी प्रिपरेशन और है जिसका प्रयोग आंखों के इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए लिया जाता है, जिसे हम आई कैप नाम से जानते हैं और एप्ली कैप भी इसे कहते हैं। यह एक सॉफ्ट कैप्सूल होता है जिसमें आई ऑइंटमेंट ही भरा होता है, लेकिन ये सिंगल यूज के लिए होता है। इसे एक आंख के लिए, दोनों आंखों के लिए प्रयोग लिया जा सकता है। इसको खोलने के बाद बाद में प्रयोग नहीं लेना होता है। आज जिस आई कैप के बारे में हम जान रहे हैं वह है chloramphenicol आई कैप। यह chloramphenicol एक एंटीबायोटिक दवा है जो हमारे शरीर में होने वाले बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए प्रयोग लाई जाती है। यह बैक्टीरिया को मारकर बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करता है। साथ ही ये ग्राम पॉजिटिव तथा ग्राम नेगेटिव दोनों ही बैक्टीरिया द्वारा होने वाले जो इन्फेक्शन है उनको ठीक करने में सक्षम है। जिन जिन आंखों के इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इस आई कैप का प्रयोग लिया जाता है उसको हम यहाँ पे जान लेते हैं। पहले सभी लक्षण को जान लेते हैं, बाद में मैं बीमारियों के नाम भी आपको बताऊंगा, जिससे कि आपको थोड़ा नॉलेज भी बढ़ सके। जो लक्षण है उसमें यदि किसी व्यक्ति को आंखों में रेडनेस हो गया हो या उसकी आंखें पिंक हो गई हो, आंखों में सूजन आ गई हो, आंखों में जलन हो रही हो, आंखों से पानी गिर रहा हो, चाहे एक आंख से गिरे या दोनों आंखों से, व्यक्ति जब सुबह उठता है तो उसकी आंखें चिपचिपी हो रही हो, उसकी आंखों से गाढ़ा तरल बह रहा हो, आंखों में दर्द हो रहा हो, व्यक्ति को धुंधला दिखाई दे रहा हो। अगर विजन से धुंधला दिखाई दे रहा है तो उस समय काम नहीं आएगी, जब इन्फेक्शन के कारण धुंधला दिखाई देता है तो वो काम आ सकती है। किसी प्रकार की आंखों में चोट लग गई हो, कोई ब्लिस्टर हो गया हो, फफोला हो गया हो, पलकों पर सूजन आ गई हो, पलकों पर किसी प्रकार का फोड़ा या कील हो गई हो, व्यक्ति लंबे समय से कॉन्टेक्ट लेंसेज का प्रयोग कर रहा है और आंखों में इन्फेक्शन हो गया हो, अगर इन सभी कारणों से व्यक्ति की आंखों में समस्या हो रही है तो यह आई कैप chloramphenicol का आई कैप दिया जाता है। जिन जिन बीमारियों में इसका प्रयोग लिया जाता है उसको हम जान लेते हैं। लक्षण सभी हमने पहले जान लिए। उसके बाद अब बीमारी की बात करें तो सबसे पहली बीमारी है conjuctivitis, जिसे हम Pink eye कहते हैं। इसके अलावा केराटाइटिस, एंडोपथेलेमिटिस, ब्लेफेरिटिस, स्टे यूटिस तथा आईलिड सेल्यूलाइटिस, यह इसकी कुछ बीमारियों के नाम है। इन सभी स्थितियों में इस दवा का प्रयोग किया जाता है और काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है। अब जब आप इस आई कैप को मेडिकल स्टोर पर खरीदने जाएंगे तो आपको इसी नाम से आसानी से मिल जाएगी, या आप सीधा कहेंगे आंखों में डालने वाला कैप्सूल दे तो भी वो दे देंगे, या आप इसका जोईकोल नाम से ब्रांड आती है उसके नाम से भी खरीद सकते हैं। लेकिन एक बात ध्यान रखें, जब इस आई कैप को लें तो उसके डिब्बे पे जरूर देख लें chloramphenicol आई कैप लिखा हुआ होना चाहिए। यह आई कैप रेड कलर का या येलो कलर किसी का भी हो सकता है और सिर्फ और सिर्फ सिंगल यूज के लिए एक कैप्सूल होता है, इसको रीयूज के लिए नहीं रखना होता है।
अब यहाँ पे जान लेते हैं इस कैप्सूल को किस प्रकार से यूज़ करना है। तो जो कैप्सूल है उसको पहले ऊपर से कैंची से काट लें, कैंची साफ़ होनी चाहिए तो जिससे कि कैप्सूल में इन्फेक्शन नहीं जाए। इसको सामान्यतः रात को सोते समय आंखों में डालने की सलाह दी जाती है। इसे काजल की तरह आंखों में डाला जाता है। पहले एक आंख में अच्छी तरह से ये लगा लें और फिर बचा हुआ जो ऑइंटमेंट है उसे दूसरी आंख में भी लगा लें। अगर ज़्यादा समस्या है तो दिन में दो बार भी इसको लगाया जाता है। कोई व्यक्ति है जो रात में सोते समय इसको लगा रहा है, उसको आंखों में ठंडक महसूस हो रही है, इस कारण से नींद नहीं आ रही है, तो एक घंटे के बाद इस आंखों को धो के फिर सो सकता है। और अगर पूरी रात ये लगा रहे तो किसी प्रकार की समस्या नहीं, अच्छा रिजल्ट ही आपको मिले। जब यह दवा आप आंखों में डालते हैं तो कुछ बातें ध्यान रखनी है, जिसमें आपको आंखों को मसलना नहीं है, आंखों को दबाना नहीं है, साथ ही ना ही किसी कपड़े से इसको साफ करना है, जिससे कि प्रॉपर दवा अमाउंट आपकी आंखों में रहे और अच्छा असर आपको मिल सके। सामान्यतः इस दवा का जो ड्यूरेशन होता है वो दो दिन से लगाकर पाँच दिन होता है। इसमें अच्छा फ़ायदा मिल जाता है। फिर भी अच्छा फ़ायदा नहीं मिले तो फिर एक बार डॉक्टर से कंसल्ट करें। हो सकता है कोई एंटीबायोटिक दवा भी आपको डॉक्टर दे। इस दवा का प्रयोग बच्चों में, बड़ों में, बुजुर्ग, महिला, पुरुष सभी में किया जा सकता है, सभी के लिए सेफ है। लेकिन एक बात ध्यान रखें, आप कभी पास्ट में chloramphenicol से एलर्जिक नहीं रहे हो तो इसका प्रयोग कर सकते हैं। अब इस आई कैप के कुछ साइड इफेक्ट भी जान लेते हैं। सामान्यतः कोई साइड इफेक्ट नहीं होते, फिर भी जो होते हैं उसमें आंखों में चुभन होना, जलन होना, आंखों में से पानी आना, रेडनेस आंखों में हो सकती है, हल्का सिर दर्द हो सकता है, ब्लर विजन हो सकता है। वैसे तो इन सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए लिया है, लेकिन ये समस्याएं बहुत ज़्यादा बिगड़ जाएगी। अगर ऐसी स्थिति लगे तो तुरंत ही अपनी आंखों को ठंडे पानी से धो लें और नज़दीकी आई डॉक्टर से मिले, जिससे कि प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी थी chloramphenicol आई कैप के बारे में, जिसे आप एप्लीकेप नाम से भी जानते हैं, और बहुत ही सस्ती दवा है जो मात्र दो रुपये में एक कैप्सूल आपको मिल जाता है। यह जानकारी आपको कैसी लगी, क्या इस आई कैप के बारे में आप पहले से जानते थे? कमेंट बॉक्स में जोर से बताएं। आज के इस video में बस इतना ही। मिलते हैं किसी नए video में नई दवा के नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।